नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। सत्तर शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation शुरू होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। हाल के दिनों में ट्रेनों की लेट लतीफ़ी, इसके परिचालन में अव्यवस्था और आए दिन होने वाले हादसों से फिर यही सवाल उठा है कि आधुनिकीकरण और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सेवा मुहैया कराने के दावे के बरकस भारतीय रेल कहाँ है। फ़िलहाल हालत यह है कि राजधानी दिल्ली से खुलने वाली ट्रेनें समय से नहीं खुल पा रही हैं और कई कई घंटे देरी से चल रही है। राजधानी एक्सप्रेस जैसी गाड़ियाँ भी पंद्रह, सोलह या इससे भी ज़्यादा देरी से अपने गंतव्य पर पहुँची। यह माना जा सकता है कि बीते कुछ दिनों से घना कोहरा छाए रहने की वजह से ट्रेनों का परिचालन बाधित हुआ है, लेकिन अगर इसके अलावा भी सभी स्तरों पर अव्यवस्था दिख रही हो, तब इसके लिए किसे जिम्मेदार ठहराया जाएगा। ऐसी शिकायतों का स्पष्टीकरण प्राकृतिक कारण के रूप में नहीं दिया जा सकता कि यात्रियों के सामने खान पान की मुश्किल पैदा हो रही है और ट्रेनों में साफ सफाई अव्यवस्था का शिकार है। ऐसे में लंबी यात्रा कर रहे लोगों और उनके परिवारों और बच्चों के सामने कैसी समस्या पैदा हो रही होगी, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। पैरा। मौसम की वजह से उपजी मुश्किल एक पहलू ज़रूर है, लेकिन व्यवस्थागत रूप से प्रबंधन बेहतर हो तो समस्या और असुविधा कम की जा सकती है।
इस मामले में रेलवे में बहुस्तरीय कमी साफ देखी जा सकती है। कहने को बीते कुछ वर्षों में कोहरे के दौरान भी ट्रेनों के परिचालन को सामान्य बनाए रखने के लिए फॉग सेफ डिवाइस यानी कोहरा रोधी यंत्र के इस्तेमाल की बात कही गई, मगर आज भी अगर गाड़ियां अपने निर्धारित समय से पंद्रह, सोलह या बीस घंटे देरी से चल रही हैं तो इसकी क्या वजह है? क्या ये यंत्र वास्तव में उपयोगी नहीं है या फिर ट्रेनों में इसे लगाने और उचित इस्तेमाल को लेकर प्रबंधन के स्तर पर कोई कमी है? विडंबना यह है कि जब ट्रेनों के परिचालन से जुड़ी समस्या गहराने लगती है और इससे जुड़े सवाल तुल पकड़ने लगते हैं, तब सरकार या रेल महकमे की ओर से इसके हल के लिए आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल और अन्य उपाय करने की बात कही जाती है। स्टॉप।